हेलो दोस्तों, welcome back to Pradeep Giri 11th and 12th academy. So हमने देखे हमारे एंड और, और हमारा नॉट वाला जो लॉजिकल ऑपरेटर था उसको हमने देख लिया। आज के सेशन में हम हमारे जो बाकी के दो, हमारे पास फाइव लॉजिकल कनेक्टिव थे, राइट। अब हम क्या करेंगे, लास्ट के जो दो थे हमारे उसके साथ हम डील करेंगे, दैट वाज बाय कंडीशनल और कंडीशनल, जिसे हम इम्प्लीकेशन एंड डबल इम्प्लीकेशन नाम से भी बुलाते हैं। तो यहाँ पे देखो जो हमारा सबसे पहला है वो है कंडीशनल, जिसे हम क्या कहते हैं, इम्प्लीकेशन भी कहते हैं। समझ लो हमारे पास दो स्टेटमेंट्स है, अगर उसे हमने किसी एक फ्रेज से कनेक्ट किया, जो फ्रेज हमारा कौन सा है, इफ देन. अगर आपको कोई भी सेंटेंस में कोई भी फ्रेज, आ, कोई भी सेंटेंस में अगर आपको एक पर्टिकुलर फ्रेज दिखे इफ देन, तो आप क्या करोगे, इसे सिंपली आपको क्या करना है, इम्प्लीकेशन वाले चैप्टर पार्ट को आपको क्या करना है, याद करना है। तो यहाँ पे हम इसे रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, जैसे हम एंड को कैसे रिप्रेजेंट किया करते थे, हमारे जैसे एंड का ए होता है, राइट, और को हम कैसे रिप्रेजेंट करते थे, हमारे और को इस हिसाब से हम रिप्रेजेंट करते थे। अगर मुझे नेगेशन यानी कि नॉट में जाने का है तो हम क्या करते थे, इस वाले, ये वाले सिंबल को यूज करते थे। उसी प्रकार जब मैं इम्प्लीकेशन को अंडरस्टैंड कर रही हूँ तो हमें क्या करना है, सिंपली वन साइडेड एरो। देखो वन साइडेड एरो बनाना बहुत जरूरी है क्योंकि आप डबल इम्प्लीकेशन में अलग तरीके से करोगे, ठीक है। तो वन साइडेड एरो आपको ध्यान में रखना है कि सिर्फ कहाँ से पॉइंट करेगा, ये लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड को वो क्या करेगा, पॉइंट करेगा, वो होगा हमारा रिप्रेजेंटेशन फॉर इम्प्लीकेशन, ठीक। अब आ गए हम लोग यहाँ पे एक और टाइप ऑफ रिप्रेजेंटेशन। अगर समझो कहीं पे आपको दिखाई दिया, समझो ऐसा सी टाइप, छोटा सा सी नहीं बोल सकते, ऐसे काइंड ऑफ कुछ चीजें मिलेगी तो आप क्या कर सकते हो, उसे डबल इम्प्लीके-, सॉरी इम्प्लीकेशन का ही सिंबल मानोगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इम्प्लीकेशन। अब समझ लो, अब यहाँ पे भी हमारे पास देखो पी एंड क्यू दो स्टेटमेंट है। अब हमने क्या किया, उसे इफ देन से यूज करके हमने क्या किया, उसे ज्वाइन किया। यहाँ पे देखो अगर मेरे पास पी एंड क्यू दो अलग अलग स्टेटमेंट, सिंपल स्टेटमेंट्स है, अगर मैं उसे इम्प्लीकेशन में डाल रही हूँ तो ये जो पी वाला पार्ट है उसे हम हाइपोथेसिस कहते हैं और जो क्यू वाला पार्ट होता है उसे हम क्या कहते हैं, कंक्लूजन भी कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कोई और सॉर्ट ऑफ रीडिंग भी हम इसको दे सकते हैं, जैसे कि पी इंप्लाइज क्यू। अगर कहीं पे भी आपको इस प्रकार से दिखाई दे रहा है पी एरो एंड क्यू, तो इसे आप रीड कैसे करोगे बताए, रीड पी इंप्लाइज क्यू, ठीक है। और कौन से वे से, इफ पी देन क्यू। ये बहुत दो इंपॉर्टेंट हमारे पास चीजें, इसको अगर आप ध्यान में रखोगे तो ये वाला चीज आप क्या कर सकते हो। क्या होगा, एक तो होगा पी इंप्लाइज क्यू और दूसरा क्या है हमारे पास, इफ पी देन क्यू. दो स्टेटमेंट्स होते हैं पी एंड क्यू, ज्यादा होंगे तो अलग चीज है। पी एंड क्यू हमारे पास दो स्टेटमेंट्स है, हम क्या कर रहे हैं उसे कंडीशनल में डाल रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी इंप्लाइज क्यू या फिर इफ पी देन क्यू. ये दो चीजों को हमेशा ध्यान में रखना, ये बाकी सारी चीजें आप क्या कर सकोगे, इजीली देख सकोगे। अब समझ लो मेरे पास एक एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, लेट पी P मेरे पास एक स्टेटमेंट है देयर इज नो ब्रीज, ठीक। Q मेरे पास एक स्टेटमेंट है the sorry the night is hot. अब ये दो मेरे पास स्टेटमेंट्स है, I want to represent it in the form of P implies Q. मैं चाहती हूँ आप इसको इम्प्लीकेशन से रिप्रेजेंट करो। तो ये सिंपली आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन को सिंपली आपको क्या करना है, इसे इफ देन, हमारा जो ये पर्टिकुलर पार्ट है ना, सिंपली आपको क्या करना है, इफ देन यूज करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट को आप क्या दोगे, इफ, पहले इफ आएगा, first statement P, then use करो और स्टेटमेंट क्यू लिख दोगे, ठीक है। सिंपली आपको क्या करना है, ये चीज करनी है, if there is no breeze then the night is hot, as simple as that. क्या करना है, इफ देन को यूज करना है एंड दोनों सेंटेंस को क्या करना है, कंपाउंड स्टेटमेंट के फॉर्म में आपको जनरेट कर देना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है वो है इसका ट्रूथ टेबल। जब भी हम ट्रूथ टेबल जनरेट कर रहे हैं, we have two statements P and Q, और हमारा फाइनल कॉलम क्या होने वाला है, P implies Q होने वाला है। हमें पता है हमारे जो पहले दो कॉलम होते हैं वो हर एक लॉजिकल कनेक्टिव के लिए क्या होगा, सेम होगा। यहाँ पे क्या हम स्टार्ट किससे करेंगे, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स। ये हमारा सिर्फ दो स्टेटमेंट के लिए ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स हम फॉलो करते हैं। तीन स्टेटमेंट आते हैं तो चीजें अलग तरीके से हमारा टेबल जनरेट होता है। हम क्या करेंगे, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स लिख देंगे। उसके बाद क्यू वाले में हम क्या करेंगे, अल्टरनेट कर देंगे, true false true false. Simply क्या करोगे, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। अब आते हैं मेन फंडा में। अब यहाँ पे बहुत सिंपल है, सिर्फ आपको क्या ध्यान देना है, एक ही रो को ध्यान देना है, वो है हमारा ये जो सेकंड रो है ना, उसके ऊपर ध्यान देना। अगर फर्स्ट कंडीशन पी वाला स्टेटमेंट, फर्स्ट स्टेटमेंट अगर ट्रू है, सेकंड स्टेटमेंट हमारा फॉल्स है, तो हमेशा हमें आउटपुट क्या मिलने वाला है, फॉल्स मिलने वाला है। ये चीज को याद रखना। First statement is true and second statement becomes false, तो हमें क्या करना है, वो कंप्लीटली स्टेटमेंट क्या कि ट्रुथ वैल्यू क्या होने वाली है, फॉल्स होने वाली है। और बाकी सारी जितनी भी चीजें हैं हमारे पास ये सब क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो क्या याद रखना है, सिर्फ एक ही रो आपको याद रखना है, वो भी ये वाला। फर्स्ट कंडीशन अगर ट्रू है, second condition, second statement false है, तो हमारा आउटपुट भी क्या होगा, यानी कि फाइनल ट्रूथ वैल्यू भी क्या होगी, फॉल्स होगी, और बाकी सारे कंडीशन में क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। ये हो गया हमारा ट्रूथ टेबल, काफी सिंपल सा है। अब आते हैं नेक्स्ट, दैट इज बाय कंडीशनल, या फिर हम इसे क्या कहते हैं, डबल इम्प्लीकेशन भी कहते हैं। वहां पे क्यों मैंने एक सिंगल एरो बताई, यहाँ पे देखो ये पर्टिकुलर डबल इम्प्लीकेशन का हमारा रिप्रेजेंटेशन कैसा पता है, दोनों साइड एरो होता है, डबल बोल रहे हैं ना हम लोग, तो डबल इम्प्लीकेशन में हमारा एक ये भी सिंबल होता है। बेसिकली हम लोग ये फॉलो करते हैं, वो डबल लाइन कौन डालेगा, तो हम क्या करेंगे, सिंगल एरो वाला जो डबल साइडेड होगा उसे हम यूज करेंगे। ये हो गया हमारा रिप्रेजेंटेशन। अब यहाँ पे कौन से फ्रेज से आप हमारा कंपाउंड स्टेटमेंट जनरेट होता है। सिंपली यहाँ पे आपको क्या दिखाई देगा, इफ एंड ओनली इफ। अगर आपको कोई भी सेंटेंस में इफ एंड ओनली इफ दिखाई दे रहा है, that means it is considered to be in हमारा बाय इम्प्लीकेशन या double implication, sorry biconditional and double implication वाले में वो आ जाएगा। क्या क्या होगा हमारे पास, देखो P एंड Q दो स्टेटमेंट्स है, हम किससे इसका कनेक्ट कर सकते हैं, P if and only if Q। If and only if को ना कई सारे बुक्स में इस हिसाब से भी लिखा रहता है, इफ एंड ओनली इफ, इसको हम इस हिसाब से भी रीड करते हैं, आई एफ एफ, ठीक। तो ये दूसरा क्या होगा, P implies Q and Q implies P। जब मैं implies बोल रही हूँ तो हमारे ध्यान में क्या आता है यहाँ पे, P implies Q, ये याद आता है लास्ट वाले इसमें, और यहाँ पे क्या बोला है, Q implies P, तो ये भी एक रिप्रेजेंटेशन हो गया। एंड देखो बीच में एंड हमें दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, बीच में एंड डाल देंगे, ये हो गया इसका हमारा सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। दूसरा, P is necessary and sufficient for Q। अब आ जाते हैं एक स्टेटमेंट देख लो यहाँ पे, let P three points are collinear, Q they lie on same line. Collinear मतलब क्या होता है, हमारे एक ही लाइन में तीन पॉइंट्स है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास, Q अलग एक स्टेटमेंट है, Q अलग है, P अलग स्टेटमेंट है। I want to generate a compound statement which is by biconditional और डबल इम्प्लीकेशन। तो हम क्या करेंगे, सिंपली क्या यूज करेंगे, इफ एंड ओनली इफ को हम यूज करके जनरेट कर सकते हैं। तो क्या होगा हमारे पास, रिप्रेजेंटेशन इस हिसाब से रिप्रेजेंट करोगे और इसका आउटपुट क्या, फाइनल स्टेटमेंट क्या होगा, three points are collinear if and only if they lie lies on the same plane, same line, sorry. ये हो गया। आपको क्या करना है, सिर्फ एक चीज यूज करनी है which is called as if and only if. आप ये यूज कर दो, आपके स्टेटमेंट को ज्वाइन कर दो and you are easy to go with biconditional, ठीक है। अब आते हैं इसके ट्रूथ टेबल के ऊपर। एज वी नो हमारा जो पहला ट्रूथ टेबल की स्टार्ट कहाँ से होती है, पी क्यू, और यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन क्या है हमारे पास, इस हिसाब से। हर ट्रूथ टेबल के लिए फर्स्ट दो कॉलम सेम होगा, true true false false. Next column में क्या आ जाएगा हमारे पास, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, ठीक है। अब हम नेक्स्ट चीज में आते हैं, दैट इज हमारा फाइनल आउटपुट कैसा होगा, ट्रूथ वैल्यू क्या होने वाली है फाइनल स्टेटमेंट की। तो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है, जब भी हमारी ये दोनों कॉलम्स की वैल्यू सेम होगी ना, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, दोनों अगर स्टेटमेंट हमारे कुछ सेम रिजल्ट दे रहे हैं, फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू है, सेकंड स्टेटमेंट भी हमारा ट्रू है, तो हमारा आउटपुट क्या होने वाला है, ट्रू होने वाला है। दूसरा, फर्स्ट स्टेटमेंट फॉल्स है, सेकंड स्टेटमेंट भी फॉल्स है, तो भी हमें हमारा कंपाउंड स्टेटमेंट का ट्रुथ वैल्यू क्या मिलने वाला है, ट्रू मिलने वाला है। अगर दोनों चीज सेम है तो हमें वैल्यू क्या मिलने वाली है, ट्रू मिलने वाले है। अगर यहाँ पे देखो डिफरेंट दिखाई दे रही है, यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे आपकी ट्रुथ वैल्यू क्या होने वाली है, फॉल्स होने वाली है। आप कैसे याद रख सकते हैं, बीच में हमारा फॉल्स आने वाला है, बाकी चीजें क्या है हमारे पास ट्रू है। तो आप कैसे याद रखोगे, अगर दोनों स्टेटमेंट की वैल्यूज हमें दिख रही है कि ये ट्रू है ट्रू है तो ये भी ट्रू होने वाला है, फॉल्स फॉल्स तो फॉल्स, ट्रू। अगर यहाँ पे कोई भी चेंजेस देखो अल्टरेशन एक ट्रू एक फॉल्स एक फॉल्स एक ट्रू दिखाई देगा तो फाइनल आउटपुट क्या होने वाला है आपके पास, फॉल्स ही होने वाला है। तो ये हो गया हमारा ये पर्टिकुलर बाई कंडीशनल का ट्रूथ टेबल। अब हम आते हैं next, that is directly on exercise without wasting time, because इसके अंदर इतनी ही चीजें हैं। सबसे पहला एक्सरसाइज, सबसे पहला क्वेश्चन हमारे इस एक्सरसाइज में है कि write the following statements in symbolic form. आपको क्या करना है, सिंबॉलिक फॉर्म के अंदर लिखना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि हम बोर्ड एग्जाम में एक्चुअली कैसे लिखने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको दिया है, if triangle is equilateral then it is equiangular. अब हमें पता है इक्विलैटरल ट्रायंगल का तो इक्वल एंगल्स होते हैं सारे 60 डिग्री के। तो यहाँ पे आपको सबसे पहला स्टेटमेंट दिया गया, हमें क्या करना है, एज इट इज पहले स्टेटमेंट को कंसिडर करके, लेट कंसिडर करके पी एंड क्यू दो अलग-अलग स्टेटमेंट जनरेट करने हैं। इफ ट्रायंगल इज इक्विलैटरल, तो सबसे पहला क्या होगा, ट्रायंगल इज इक्विलैटरल। अब बहुत लोग पूछेंगे कि मैम आपने इफ एंड देन का यूज क्यों नहीं किया। दिस इज बिकॉज हमें ऑलरेडी पता है if then is an phrase, it is a logical connective which we use when we want to apply conditional और इम्प्लीकेशन, राइट। हम उसे तो इग्नोर ही करेंगे। यहाँ पे क्या आ गया, इक्विलैटरल, देन हम हटा देंगे, क्यू में क्या आएगा, इट इज इक्वी एंगुलर। क्या यूज किया है हमारे पास लॉजिकल कनेक्टिव, यहाँ पे हमें पता है इफ देन यूज किया है, विच इज इफ देन का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कैसा है हमारे पास, हमारे पास वो सिंगल एरो जो था उस हिसाब से है। तो हमारा यहाँ पे फाइनल स्टेटमेंट क्या होगा, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन इज, पहला स्टेटमेंट क्या दिया है, ट्रायंगल इज इक्विलैटरल, ये मेरा फर्स्ट स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट क्या है, इट इज इक्विएंगुलर, दूसरा स्टेटमेंट भी आ गया। फ्रेज कौन सा यूज किया है, इफ देन यूज किया है, विच इज इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या है हमारे पास, ये वाला एरो है, इम्प्लीकेशन या फिर जिसे हम कंडीशनल कहते हैं वो उसका रिप्रेजेंटेशन है। तो इस हिसाब से आप क्या करोगे, इस पर्टिकुलर सम को सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। पहले स्टेटमेंट कंसिडर करना, नहीं तो फिर मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो मेक श्योर आप क्या करोगे, सबसे पहले स्टेटमेंट्स कंसिडर करोगे P and Q. Next, it is not true that, सबसे पहले ही आ गया it is not true that. अब यहाँ पे आपको किधर जाने का है, हमने जो नेगेशन वाला पार्ट पढ़ा था याद है, नॉट वाला पार्ट, वहां पे आपको जाना है क्योंकि वहीं पे हमने पढ़ा था इट इज नॉट ट्रू या फिर अपोजिट लिखना या फिर इट इज फॉल्स, ये सारी चीजें नेगेशन में पढ़ी थी, तो हम वही चीज यहाँ पे आ जाएंगे। It is not true that I is a real number. अब मुझे बताओ आई हमारा कभी रियल नंबर हो सकता है क्या? आई मतलब क्या होता है, इमेजिनरी पार्ट। जब हम कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ते थे तो x plus I Y, I क्या होता था, इमेजिनरी पार्ट, तो I can not be real number. मतलब हमारा ये स्टेटमेंट क्या होगा, पी हम इसको कंसिडर करेंगे। सबसे पहले let P such that I is a real number. उसके बाद आपको क्या बोला है, it is not true that, not true, जब भी नॉट आया तो हम क्या करते हैं, नेगेशन वाला ये जो हमारा साइन है उसे यूज करते हैं और इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या हो जाएगा हमारे पास, ये वाला हो जाएगा। Next, even though it is not cloudy it is still raining. Please make sure जितने भी ये हमारे लॉजिक, अ, जो पार्ट्स आते हैं ना, फ्रेजेस अलग-अलग, जैसे कि यहाँ पे इवन दो आ रहा है, यहाँ पे नॉट भी आ रहा है, इसका ध्यान देना। यहाँ पे हमने नॉट ट्रू वाला, इधर इफ देन, इसको ध्यान में रखना और फिर चीजें करना। इसके बाद यहाँ पे देखो अब क्या आ रहा है, दो आ रहा है। जब हमने फर्स्ट वन पढ़ा था, फर्स्ट हमारा जब कंजंक्शन पढ़ा था, हमने वहाँ पे देखे थे and, yet, still, even though या फिर दो, हम कब यूज करते हैं, when we are dealing with conjunction compound statements, right. तो यहाँ पे हमें क्या है, इतना तो समझ में आ गया, we are dealing with and, and sorry and के साथ हम क्या कर रहे हैं, डील कर रहे हैं। अब यहाँ पे नॉट भी आ गया है, मतलब यहाँ पे हमें नॉट का भी यूज, नेगेशन वाला साइन का भी यूज करना है। इधर क्या है, it is not cloudy, not को हटा दो तो पी वाला स्टेटमेंट क्या बन जाएगा हमारे पास, इट इज क्लाउडी। पी क्या हो जाएगा, इट इज क्लाउडी। क्यू क्या हो जाएगा हमारे पास, it is still raining, it is still raining. अब आ जाओ सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन में, even though it is not cloudy, not cloudy होने की वजह से हम क्या करेंगे, पी जो है उसको क्या डालेंगे, नेगेशन, हमारा जो साइन हो उसके ऊपर आ जाएँगे। ये हो गया नॉट का साइन, नॉट हम इस हिसाब से रिप्रेजेंट करेंगे। Then it is still raining, मतलब क्यू एज इट इज ही है, और हमारा फ्रेज क्या हमने यूज किया है, दो यूज किया है, which is representation of and. तो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट का हमारा रिप्रेजेंटेशन, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या होने वाला है, negation of P and Q. Next, milk is white if and only if the sky is not blue. जब भी इफ एंड ओनली इफ आ रहा है, अब डायरेक्टली एक फ्रेज आइडेंटिफाई करो, इफ एंड ओनली इफ किसका रिप्रेजेंटेशन, इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या है हमारे पास, डबल इम्प्लीकेशन या बाय कंडीशनल जिसे हम कहते हैं। ये हो गया milk is white, this is our P, the sky is not blue, तो क्यू क्या होने वाला है, the sky is blue, but here we are dealing with not also, इसकी वजह से हमारा क्यू में हम लोग क्या डालेंगे, नेगेशन वाला साइन डालेंगे। और इस पर्टिकुलर फ्रेज का रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, P double implication not Q. हमें इसे रीड भी ऐसे ही करना है। Next, stock prices are high if and only if, again if and only if आ गया, मतलब we are dealing with double implication, stock is rising. Normal statement है, इसे पी ले लो, इसे क्यू ले लो, P implies Q. If Qutub Minar is in Delhi then Taj Mahal is in Agra. अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्या यूज किया है, इफ देन फ्रेज यूज किया है, मतलब हम लोग कहाँ पे जाने वाले हैं, इम्प्लीकेशन यानी कि कंडीशनल वाले में जाने वाले, दोनों चीज बोल सकते हो इसको। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा, Qutub Minar is in Delhi. Q क्या होगा, Taj Mahal is in Agra. Simple statement है, हमें कुछ नहीं किया है, नॉट व्हाट कुछ नहीं दिखाई दे रहा, सिंपली पी एम्प्लाइज क्यू। आप क्या करोगे, इसको लिख दोगे, एज सिंपल एज दैट। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्या है हमारे पास, find the truth value of each of the following statement. अब ट्रुथ वैल्यू निकालनी है, मतलब आउटपुट क्या होने वाला है, ट्रू एंड फॉल्स के फॉर्मेट में हमें मिलने वाला है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, it is not true that, जब भी ट्रूथ वैल्यू आएगी तो तीन चीज आपको ध्यान में रखना। सबसे पहले तो स्टेटमेंट जनरेट करना, दूसरा इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स का ट्रूथ वैल्यू निकालना है, इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स का, एंड थर्ड वन क्या होगा, फाइनल स्टेटमेंट जो होगी उसकी ट्रूथ वैल्यू निकालनी है। इतनी चीज का ध्यान रखना। तो सबसे पहला क्या आएगा हमारे पास, it is not true that 3 minus seven I is a real number. Yes, हमारे पास पी क्या हो जाएगा, let P such that 3 minus 7i is a real number. Next, symbolic representation क्या होने वाला है हमारे पास, देखो क्या बोला गया है, नॉट यूज किया है, नॉट मतलब नेगेशन। आगे क्या है, 3 माइनस सेवन आई, ये किसका रिप्रेजेंटेशन हमने क्या रखा है स्टेटमेंट में, पी रखा है, तो नेगेशन ऑफ पी। अब आते हैं ट्रुथ वैल्यू के ऊपर इंडिविजुअल हमारे सेंटेंस का। तो सबसे पहले क्या है, 3 माइनस सेवन आई, अब सेवन आई, आई आ गया मतलब बट ऑब्वियसली हमारा कहाँ जाता है, वो कॉम्प्लेक्स नंबर में जाता है, तो हम उसे डील तो करना ही नहीं वाले रियल के साथ, वो क्या है हमारा कंप्लीटली कॉम्प्लेक्स नंबर है। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो हमारा पी है ये क्या है, फॉल्स है। तो यहाँ पे ट्रुथ वैल्यू कैसे हम लिखेंगे, ये साइन नहीं यूज करते, ये यूज करते, ठीक है। नेगेशन ऑफ पी की ट्रुथ वैल्यू क्या है हमारे पास, फॉल्स, राइट, हमारा वो क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। एंड जब हम टेबल पढ़ते हैं तो हमें पता है जब भी हम नेगेशन वाला टेबल पढ़ते हैं तो true is true becomes false and false becomes true, एकदम उल्टा हो जाता है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको नेगेशन ऑफ फॉल्स बोल रही हूँ, मतलब हमारा आउटपुट क्या होने वाला है, फाइनल स्टेटमेंट का ट्रू होने वाला है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट सम सॉल्व। अब दूसरे के ऊपर आ जाते हैं, इफ अ जॉइंट वेंचर, पहले इरेज करते हैं, क्या बोला है, if a joint venture is temporary friendship, if use किया गया है और देन यूज किया गया है, मतलब हम किसके साथ डील कर रहे हैं यहाँ पे, इम्प्लीकेशन के साथ डील कर रहे हैं। इफ जॉइंट वेंचर, तो पी क्या होगा, a joint venture is temporary partnership, P हो गया। क्यू क्या होगा, discount on purchase is credited to supplier, Q and P आ गया। अब सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या है, सिंपली पी इंप्लाइज क्यू है। अब फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारे पास कि हमारा joint venture is a temporary friendship. Yes, joint venture क्या होता है, दो पार्टीज के बीच में हम लोग क्या करते हैं, अ काइंड ऑफ पार्टनरशिप या ओनरशिप डिवाइड करते हैं। मेरे पास भी, अ, एक पर्टिकुलर बुक है, उसकी ओनर मैं भी हूँ, मेरा भाई भी है, इस काइंड ऑफ समझ लो कि आपके बिजनेस होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, इट कंप्लीटली डिपेंड्स, राइट, वो टेम्पररी पार्टनरशिप होती है। अब मेरा भाई का मन नहीं है तो बट ऑब्वियसली हमारी क्या होगी, बुक शेयरिंग स्टॉप हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसकी ट्रूथ वैल्यू क्या है हमारे पास, ट्रू है। दूसरा स्टेटमेंट, डिस्काउंट ऑन परचेस, जो परचेस जो हम करते हैं उसके ऊपर जो डिस्काउंट दी जाती है is credited to supplier. How can it be credited to supplier, right? वो कंप्लीटली स्टेटमेंट क्या है हमारे पास, फॉल्स है। जब भी हमारा ट्रू इम्प्लाइज फॉल्स होता है। क्या होता है हमारा table when we are studying implication, simply हमारा जब ट्रू एंड फॉल्स होता है तो हमेशा हमें आउटपुट क्या मिलने वाला है, फॉल्स मिलने वाला है। ये चीज को हमें ध्यान रखना है बिकॉज यही एक चीज है जो अलग सी दिखाई देती थी हमारे इसके अंदर। यहाँ पे देखो, जब हम इसका फॉर्मूला, अ, ट्रुथ टेबल पढ़ रहे थे, पढ़ रहे थे, first statement is true, second statement is false, then the output to be given is as truth value of the final statement is also false. Every accountant is free to apply his own accounting rules if and only if. क्या आ गया? If and only if मतलब हम किससे डील कर रहे हैं अब? डबल इम्प्लीकेशन के साथ। तो फर्स्ट स्टेटमेंट P क्या होने वाला है? Every accountant is free to apply his own accounting rules. P आ गया नॉर्मल, नॉट का कहीं पे भी यूज नहीं हुआ है तो हम नॉर्मल लिखेंगे। सिंबल क्या है डबल इम्प्लीकेशन का? If machinery is an asset. अब नॉर्मल स्टेटमेंट, इसे हम क्या कर देंगे, क्यू लिख देंगे और ये हो गया हमारा क्यू। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो आप देख रहे हो, every accountant has its own. अब हर अकाउंटेंट के पास कैसे खुद की, अ, लाइक रूल्स हो सकते हैं। अब हम स्कूल में भी जाते हैं तो it's not our rule, it's their rule. अगर आप घर पे भी हो तो आपके मम्मी पापा आपके ऊपर रूल करते हैं, राइट। तो वही अकाउंटेंट को, but obviously it is not possible. तो हमारा जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसकी ट्रुथ वैल्यू क्या होने वाली है, फॉल्स होने वाली है। डबल इम्प्लीकेशन के साइन क्यू क्या है, machinery is asset, yes it is true. तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, ट्रू हो जाएगा। जब भी हम डबल इम्प्लीकेशन पढ़ रहे थे और यहाँ पे वेरिएशन दिखाई देता था तो हमारा हमेशा आउटपुट फाइनल ट्रूथ वैल्यू क्या होनी थी, फॉल्स होनी थी, राइट। जब भी वेरिएशन ट्रू फॉल्स या फॉल्स ट्रू का कॉम्बिनेशन होता है डबल कॉम्बिनेशन डबल इम्प्लीकेशन के अंदर, तो output of truth value of the final compound statement is always false. Next, either 27 is a prime number nor, sorry, neither 27 is a prime number nor divisible by 4. तो सबसे पहला स्टेटमेंट, अब यहाँ पे देखो क्या यूज किया है, नाइदर नॉर यूज किया है। कंफ्यूज मत होना, nor we use to study in conjunction. जब हमने वो क्लाउड एक बनाया था, आप पीछे वाला एक लेक्चर जाओगे तो आपको वहाँ पे पता चलेगा क्लाउड के अंदर हमने सारी चीजें लिखी थी। तो यहाँ पे पी क्या हो जाएगा हमारे पास, 27 is a prime number, Q क्या हो जाएगा, 27 is divisible by 4। P and Q हमने आइडेंटिफाई कर दिया। लॉजिकल रिप्रेजेंट, सॉरी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कर दोगे तो यहाँ पे हमें क्या मिला है, 27 इज प्राइम नंबर मतलब P डिविजिबल बाय 4 हमारा Q, नॉर मतलब एंड होता है। अब मुझे बताओ 27 प्राइम नंबर है क्या, बट ऑब्वियसली नहीं है, तो हमारा यहाँ पे ट्रुथ वैल्यू क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। एंड यूज करोगे, डिविजिबल बाय 4, 27 डिविजिबल बाय 4 है क्या, नहीं है, ऑफकोर्स नहीं है। हमारा 28 डिविजिबल होता है, तो यहाँ पे हमारा दूसरा स्टेटमेंट भी क्या है, फॉल्स है। जब हम कंजंक्शन के साथ डील करते थे, उसके ट्रूथ टेबल के साथ डील करते थे, तो true true is always true and बाकी सारी जो आउटपुट होती थी क्या होती थी हमारी, फॉल्स हुआ करती थी। तो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट की ट्रूथ वैल्यू क्या है हमारे पास, फॉल्स है। नेक्स्ट एंड लास्ट हमारे पास क्या है, 3 is a prime number and an odd number. अब यहाँ पे क्या है, ये हो गया हमारे पास P, ये हो गया हमारे पास Q, बीच में क्या यूज किया है एंड, 3 हमारा प्राइम नंबर है, यस ट्रू, थ्री हमारा ऑड नंबर है, यस ट्रू, वो ऑड नंबर भी है, तो हमारा ट्रू एंड ट्रू हमेशा क्या होगा, ट्रूथ टेबल के हिसाब से फाइनल इसका ट्रुथ वैल्यू क्या होने वाला है, ट्रू होने वाला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री थोड़ा कंफ्यूजिंग है, यहाँ पे ध्यान से हर क्वेश्चन को सॉल्व करना है। If P and Q are true, क्या दिया गया है, P एंड Q जो है वो क्या है, ट्रू है। दूसरा R and S are false, यहाँ पे चार स्टेटमेंट्स हमें यूज किए गए हैं। क्या बोला है, P, P और Q जो है हमारे पास इसकी ट्रुथ वैल्यू क्या है, ट्रू है। R और S की ट्रुथ वैल्यू क्या है हमारे पास, फॉल्स है। यानी कि पर्टिकुलर क्वेश्चन में जहाँ पे भी आपको P दिखेगा आपको क्या डालना है, ट्रू डालना है, जहाँ पे R दिखेगा वहाँ पे आपको फॉल्स डालना है एंड बाकी सारी चीजें। Find the truth value of each of the following compound statement. अब आपको कुछ कंपाउंड स्टेटमेंट्स दिए गए, आपको क्या करना है, सिंपली उसके अंदर वो वैल्यूज को डालनी है, उसके पर्टिकुलर ट्रुथ टेबल के हिसाब से कंपाउंड स्टेटमेंट की फाइनल ट्रुथ वैल्यू को निकालना है। तो हम क्या करते हैं, अब सॉल्व करने में आते हैं। सबसे पहली चीज क्या दी गई है आपको, P and, पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं, P and Q and R। Bracket की बहुत इंपॉर्टेंस है, ध्यान देना यहाँ पे। P and Q and R, truth value डाल दो यहाँ पे। P क्या है, ट्रू है, and Q is also true and R is false, right, because according to question, हमारे मन से हम नहीं डाल सकते, क्वेश्चन में दिया गया है। अब ट्रुथ वैल्यू के ऊपर आ जाओ, ट्रू एंड फॉल्स, सबसे पहले इजीएस्ट वन जो ब्रैकेट के अंदर है उसे सॉल्व करने की कोशिश करना। ट्रू एंड फॉल्स, जब हम कंजंक्शन पढ़ रहे थे तो हमारा कंजंक्शन का टेबल क्या कहता था, ट्रू और फॉल्स जब भी आता था हमारे पास तो आउटपुट क्या होना था, हमेशा फॉल्स होना था। टेबल को ध्यान रखोगे तो इजीली हो जाएगा। नेक्स्ट ट्रू एंड, ये कंप्लीट स्टेटमेंट की ट्रुथ वैल्यू हमें क्या मिल गई, फॉल्स मिल गई, राइट। अब again true and false same चीज आ गई, वापस क्या हो जाएगा हमारे पास, फॉल्स हो जाएगा। वाई, आप यहाँ पे लिख सकते हो डॉट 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 करके according to truth table of compound conjunction compound statement, यहाँ पे भी आप लिख सकते हो। फाइनल जो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट है उसका ट्रुथ वैल्यू क्या है हमारे पास, फॉल्स है। दूसरा आ जाओ, P implies Q और R and S, चलो ट्रुथ वैल्यू डालो, ट्रू इम्प्लाइज ट्रू और फॉल्स एंड फॉल्स। अब नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा, हम ब्रैकेट्स को इजीली सॉल्व करते जाएँगे। हमें पता है ट्रू इम्प्लाइज ट्रू का वैल्यू क्या होगा हमारे पास, ट्रू ही होने वाला है, और फॉल्स एंड फॉल्स का भी क्या होगा हमारे पास, फॉल्स होने वाला है, बिकॉज कंजंक्शन के टेबल पर true true is true, right. अब ट्रू और फॉल्स का हमारे पास जब हम और डिसजंक्शन वाले टेबल में जाते हैं तो इसका हमारे पास आउटपुट क्या होने वाला है, ट्रू होने वाला है, बिकॉज जब डिसजंक्शन का टेबल देखते थे तो फॉल्स फॉल्स इज फॉल्स, बाकी सारे ऊपर के वैल्यू क्या हुई कर, हुआ करती थी, ट्रू हुआ करती थी। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, वो ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारे पास, third one, negation of हम्म, एक सेकेंड, नेक्स्ट है हमारे पास third one, first second third, negation of square bracket P और S and negation of Q and R. ठीक है, अब इसको सॉल्व करोगे, नेगेशन को एज इट इज रहने दो, पहले सिर्फ वैल्यूज डालने के ऊपर फोकस करो, पी के और आर एस के जगह पे, और false and negation of true and false, गलती से आर को ट्रू मत लिखना। नेक्स्ट अब आ जाओ, अब क्या करोगे आप सिंपली सबसे पहले इस पार्ट के ऊपर ध्यान दोगे, छोटे से सबसे छोटा जो रहेगा ना उससे स्टार्ट करना। तो negation of true, negation of true, अगर ट्रू नहीं है तो क्या होगा, फॉल्स। नेक्स्ट और false and negation of true is again false and false. अब नेक्स्ट इसको रहने दो ऐसे ही। अब एक एक ब्रैकेट, फॉल्स और false is false and false and false is true. देखो यहाँ पे उन्होंने कंफ्यूज किया है आपको, यहाँ पे और दिया है, यहाँ पे एंड दिया है। एंड जब भी हम लिखेंगे तो वहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास, फॉल्स हो जाएगा, सॉरी फॉल्स हो जाएगा, बिकॉज ट्रूथ टेबल कैसा कहता है हमारे पास, फॉर एंड जब हम ट्रूथ टेबल देखते हैं तो ट्रू फॉल्स फॉल्स रहता है। जब हम और के लिए देखते हैं तो हमारे पास क्या होता है, true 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 and finally क्या होता है हमारे पास, फॉल्स होता है। Again false and false, false and false, last one क्या होगा हमारे पास, नेगेशन ऑफ फॉल्स।
आप ट्राई कर
अब नेगेशन ऑफ फॉल्स मतलब फॉल्स नहीं है तो बट ऑब्वियसली हमारे पास क्या हो जाएगा, नेगेशन निकालना है उसका, तो उसकी फाइनल ट्रुथ वैल्यू क्या होने वाली है हमारे पास, ट्रू होने वाली है। अब नेक्स्ट फोर्थ वन है हमारे पास, P implies Q double implies negation of P और Q। Next true implies true double implication negation of true and oh sorry और true. Next true implies true का वैल्यू क्या होता है हमारे पास, ट्रू होता है, राइट। अब नेक्स्ट डबल इम्प्लीकेशन की साइन, नेगेशन ऑफ ट्रू और ट्रू की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, ट्रू ही होगी। नेगेशन ऑफ ट्रू क्या होगा हमारे पास, फॉल्स हो जाएगा। तो ट्रू इम्प्लाइज फॉल्स, जब हम इम्प्लीकेशन में जाते हैं अगर दोनों चीज अलग अलग है तो आउटपुट क्या होने वाला है हमारे पास, फाइनल ट्रूथ वैल्यू क्या होने वाली है, फॉल्स होने वाली है। तो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट का हमारे पास ट्रूथ वैल्यू क्या हो गया, फॉल्स हो गया। अब नेक्स्ट क्या है हमारे पास, फिफ्थ वन,
एक बार पता कर लेना
फिफ्थ वन क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट पी और एस इम्प्लाइज आर और
तो शायद कोई ट्राई करो।
Negation of negation of P implies Q और S.
पर अगर मैं बात करूँ आपके ऊपर डिपेंड
चार सब्स्टिट्यूट करेंगे, ट्रू और फॉल्स implies false और negation of negation of true implies true और फॉल्स।
श्योर श्योर अच्छा मेरे को चाय
नेक्स्ट ट्रू और फॉल्स की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, ट्रू होगी। नेक्स्ट implies false, ये हो गया हमारा एक ब्रैकेट, और negation of negation of true implies true की वैल्यू क्या होती है हमारे पास, ट्रू होती है, और false. Next true implies false, first statement true है, सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स है, तो आउटपुट क्या होता है हमारे पास, फॉल्स होता है। और negation of negation of true will be equals to false और फॉल्स, फॉल्स और फॉल्स हमारे पास होता है to be equals to false, false और negation of false, false और ट्रू। फाइनल आंसर हमें क्या मिलने वाला है यहाँ पे, फॉल्स और फॉल्स और ट्रू का ट्रू। तो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट के हमारे पास ट्रूथ वैल्यू क्या होने वाली है, ट्रू होने वाली है। अब लास्ट स्टेटमेंट जो है अगेन उसी प्रकार का है हमारे पास, नेगेशन ऑफ पी और नेगेशन ऑफ पी और आर एंड एस और negation of R and negation of S and Q. ये हो जाएगा नेगेशन ऑफ ट्रू और false and false and negation of false and negation of false and true. Negation of true or false and false will be equals to false and negation of false and negation of false will be equals to true and true. <coughs> False or false, oh, sorry, true or false will be equals to true and negation of false and true जब हम डील करते हैं तो उसका वैल्यू क्या होता है हमारे पास, फॉल्स होता है। नेक्स्ट क्या है, and of true equals to negation of true will be equals to false and negation of false and true will be equals to false, negation of false will be equals to true, false and true will be equals to false. तो हमारा जो नेक्स्ट लास्ट जो क्वेश्चन था इसका भी क्या है हमारे पास, truth value to be equals to false है।
अब चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। फोर्थ क्वेश्चन क्या है? Assuming that the following statements are true. अब क्या बोला गया है, आपके पास स्टेटमेंट दी गई है और आपको क्या बोला गया, अज्यूम कर लो कि ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स क्या है, ट्रू है। दो स्टेटमेंट्स है P and Q. First, first statement क्या है, संडे इज हॉलीडे। जब भी ये स्टेटमेंट आएगा संडे इज हॉलीडे तो उसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होने वाली है, ट्रू होने वाली है। Ram does not study on holiday, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा हमारे पास, इसको भी आपको क्या कंसिडर करना है, दिस इज, इसकी ट्रूथ वैल्यू इज ट्रू। अब आ जाते हैं, इन्होंने बोला क्या है, हमें बोला है कि अज्यूम करके हमें क्या करना है, ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स की ट्रूथ वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहला स्टेटमेंट क्या दिया गया है, संडे इज नॉट हॉलीडे। और तो यहाँ पे यूज क्या किया है, फ्रेज क्या यूज किया है, और यूज किया है Ram does studies on holiday. तो पी हमें पता है, पी क्या है, संडे इज हॉलीडे, बट यहाँ पे हमें क्या दिया गया है, Sunday is not holiday. Not use करने की वजह से फर्स्ट स्टेटमेंट हमें कैसे सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा, not P, right. Next और यूज किया गया है राम स्टडीज ऑन हॉलीडे, यहाँ पे क्या दिया गया है, Ram does not study on holiday. यहाँ पे अगेन हम क्या करेंगे, इसका उल्टा लिखेंगे तो नेगेशन ऑफ क्यू हो जाएगा। अब इन्होंने क्या बोला है, पी की वैल्यू हमें क्या दी गई है, ट्रू, एंड क्यू की भी वैल्यू क्या दी गई है, true. Negation of true is false और negation of true is false, तो फाइनल स्टेटमेंट की हमारे पास ट्रूथ वैल्यू क्या होने वाली है, फॉल्स होने वाली है। Next, if Sunday is not holiday, second question पे आ जाओ। If Sunday is not holiday, if and then phrase use किया है, मतलब हम कहाँ पे जा रहे हैं, इम्प्लीकेशन वाले पे जाएँगे, तो पी होगा क्यू होगा, इन दोनों के बीच में हमें क्या करना है, इम्प्लीकेशन परफॉर्म करना है। If Sunday is not holiday, यहाँ पे संडे इज हॉलीडे था, मतलब नॉट यूज करने की वजह से हमें क्या डालना है, नेगेशन वाला साइन डालना है। Ram studies on holiday, statement क्या था, Ram does not study on holiday, again हमें यहाँ पे क्या हो जाएगा, नेगेशन हो जाएगा। तो अगेन वैल्यू डालोगे ट्रू, नेगेशन ऑफ फॉल्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, negation, negation of true is false implies false. जब हम इम्प्लीकेशन देखते थे फॉल्स इम्प्लाइज फॉल्स का हमेशा हमें आउटपुट क्या मिलता था, ट्रू मिलता था। तो फाइनल जो हमारा ये पर्टिकुलर सेकंड स्टेटमेंट है उसकी ट्रूथ वैल्यू क्या होने वाली है, ट्रू होने वाली है। अब थर्ड स्टेटमेंट देख लेते हैं। थर्ड स्टेटमेंट है हमारे पास संडे इज हॉलीडे, हमारा पी हो जाएगा एंड यूज किया है राम स्टडीज ऑन हॉलीडे, ये हो गया हमारा क्यू, राइट। अब first statement as it is आपको दिखाई दे रहा है, मतलब कहीं पे नेगेशन नहीं आने वाला, लेकिन आप यहाँ पे ने-, अ, डिफरेंस देखोगे कि क्यू में क्या आ रहा है, नॉट आ रहा है, बट यहाँ पे हमें नॉट नहीं दिया गया है, मतलब ये एग्जैक्ट इसका क्या है, उल्टा है, तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, नेगेशन ऑफ क्यू इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, तब जाके हम ओरिजिनल स्टेटमेंट के कॉन्ट्राडिक्ट करेंगे। यहाँ पे पी की वैल्यू क्या है हमारे पास, true and negation of true, Q B की वैल्यू क्या है, true, negation of true is false, true and false की हमें वैल्यू क्या मिलती है, हमेशा फॉल्स मिलती है। तो जो हमारा थर्ड स्टेटमेंट है उसकी ट्रूथ वैल्यू भी क्या है, फॉल्स है। अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर। If P P हमें क्या दिया गया है? ही स्विम्स। Q क्या दिया गया है? Water is warm. Next क्या बोला है? If the sorry give the verbal statement of all the following symbolic representation. अब आपको सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दिया गया है और आपको क्या निकालना है, इसका वर्बल फॉर्म में आपको पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स को लिखने हैं। P बोला है ही स्विम्स, Q है वाटर इज वार्म। बोला क्या है? P implies negation of Q, मतलब P क्या है? ही स्विम्स। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा? ही स्विम्स। डबल इम्प्लीकेशन मतलब if and only if Q का नेगेशन वाटर इज वार्म, मतलब Q का नेगेशन बोलने की वजह से ये क्या हो जाएगा? वाटर इज नॉट वार्म। ये हो गया हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट। नेक्स्ट क्या है? नेगेशन ऑफ P और Q। जब भी ऐसे ब्रैकेट के बाहर नेगेशन आएगा ना, मेक श्योर आप क्या यूज करो पता है, इट इज, हम नेगेशन वाले में देखे थे it is not true that. अब आ जाओ आगे, फर्स्ट नेगेशन वाले पार्ट को लिख दिया। P, P क्या है? ही स्विम्स, तो ये आ जाएगा ही स्विम्स। नेक्स्ट क्या बोला है? और water is warm, water is warm, as simple as that. अब नेक्स्ट में आ जाते हैं Q और फिर P है, ध्यान देना पहले Q है और फिर P है, बीच में क्या है? इम्प्लीकेशन की साइन है, मतलब हम क्या यूज करेंगे? इफ देन यूज करेंगे। तो स्टेटमेंट कैसा हो जाएगा? इफ वाटर इज वार्म, पहले Q then P then he swims. ये हो गया हमारा स्टेटमेंट। अब Q वाले फोर्थ वन में आ जाओ, Q बोला गया है पहले, तो क्या हो जाएगा? वाटर इज वार्म। अब आगे आ जाओ, एंड बोला है, एंड की सिंबल दी गई है, तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे? एंड यूज करेंगे, या फिर कोई भी अदर वर्ड जो हम यूज करते हैं कंजंक्शन के लिए आप यूज कर सकते हो। नेगेशन की साइन दिख रही है, मतलब हमें क्या करना है? पी का एग्जैक्ट उल्टा लिखना है। तो ही स्विम्स का उल्टा क्या होगा? ही डज नॉट स्विम्स। अगर डज नॉट नहीं आता रहा तो ही नॉट स्विम्स। अब इंग्लिश को नहीं ध्यान देना, हमें क्या यूज करना है वहां पे, नेगेशन का होने की वजह से नॉट का यूज करना बहुत जरूरी है। तो ये हो गए हमारे वर्बल फॉर्म्स के अंदर पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स। यहीं पे हमारा जो पर्टिकुलर एक्सरसाइज है वो भी हम कंप्लीट करते हैं। फाइव क्वेश्चन थे, फाइव इजी इजी क्वेश्चन थे एंड हर टाइप के क्वेश्चंस हमने क्या कर लिए यहाँ पे कंप्लीट कर लिए। So thank you so much, stay tuned with us and take care of yourself. Bye bye.